सेपहर के तीन बज़े हैं, अस्सलामों अलेकुम, ये रेडियो पाकिस्तान है, इश्रत साखिप से कब्रे सुनिए कंट्रोल लाइन के दोनों जानेब और दुनिया भर में मुकीन कश्मीरी, आज इनसानी हुकूक का आलमे दिन यौम सियाह के तोर पर मना रहे हैं, जिसका मकसद दुनिया की तवज्जो मकूजा कश्मीर में भारती मजालिम की तरफ मबजूल कराना है। वजिरियाजम ने भारती शेहित से मतालिक क आनूसाजी को आलमे कावानी के मिनावी गरार देते हुए इसकी मजम्मत की है। और भारत में भी अक्लियतों को शेरियत देने से मुतालिक उतनाजा कानून साजी के खिलाफ आज भारत के शिमाल मश्रक में हजारों मुझारीन ने इहतिजाजन शाराहों को बंद कर दिया विफाकी कावीना का इजलास वजीर आजम के सदारत में इस्लामबाद में जारी है जिसमें मुल्क की मजमुई सियासी और माशी सुरत इहाल पर गोर किया जा रहा है इतलाद की मौवने खुसूसी ने कहा है कि हुकूमत इल्म पर मबनी मईशत के फरोग के लिए मजीद टेकनॉलोजी पार्क्स काइम करने के लिए पर रजम है अक्वामी मुद्धा की जनरल अस्म्बली ने एक करारदाद मंजूर की है जिसमें रूस पर जोर दिया गया है कि वो क्रीमिया से अपनी फाज़ वापस बुला ले पागिस्तान और स्रिलांका के दर्मियान दो टेस्ट मैचों की सीरीज का पहला टेस्ट कल रावल पिंडी में शुरू होगा खबरें अब तफसील के साथ कंट्रोल आइन के दोनों जाने पर दुनिया भर में मुकीम कश्मीरी आज इनसानी हुकूप का आलमी दिन यौमिस्या के तौर पर मना रहे हैं जिसका मकसद आलमी बरादरी की तवज्जो मकूजा कश्मीर में इनसानी हुकूप की बिगड़ती सुरतहाल की जानब मबजूल कराना है ये दिन मनाने की अपील कुल जमाती हुर्टियत कॉन्फिंस के चेर्मिन सेद अली गिलानी ने की है इस दिन की मुनास्वत से भारत की तरफ से बड़े पैमाने पर जारी इनसानी हुकूप की संगी इंकलावर्जियों की मजब्मत के लिए आज मकूजा कश्मीर में मुकमल हर्ताल है सदर आरिफ अल्वी और वजीर अजम इमरान खान ने आलमी बरादरी पर जूर दिया है कि वो मकूजा कश्मीर के अवाम के इंसानी हुकूप के तहफ्थ के लिए अपना किरदार अदा करे आज इनसानी हुकूक के आलमी दिन के मौके पर अपने अलहदा अलहदा पैगामात में उन्होंने खकिक और रादियत के मुनस्फाना जद्दुजहद में किश्मीरी अवाम की सियासी सिफार्ती और अखलागी हमायत की पास्दारी के पाकिस्तान के अजम का इयादा किया सदर ने मकूजा किश्मीर में फाजी महासरे कर्फियू और 80 लाग से ज़्यादा किश्मीरियों के बुनियादी इनसानी हुकूक गस्प किये जाने पर गहरी तश्वीर साहर की वजीर आजम इमरान खान ने पने पेगाम में भारत पर जोर दिया कि वो अक्वाम मुत्तेह की हकाइक जानने के मिशन को मकूजा किश्मीर तक रसाई दे ताकि इनसानी हुकूक की संगीन खिलावर्जियों से मुतालिक रिपोर्टों का जायजा लिया जा सके वजीर आजम ने अपनी मुतादर ट्वीट्स में अक्वाम मुत्तेह की स्लावर्जियों से अपील की है कि वो भारत की तरफ से मकूजा किश्मीर के गेरकानूनी इलहाक के खिलाव कारवाई करे उन्होंने तमाम आलमी इनसानी जापतों और इनसानी हुकूक के गवानिन की पामाली करते हुए किश्मीरी अवाम पर ढाय जाने वाले मजाने मुझानि मुंगर संगीन खिलावर्जियों का स्लसला बंद करने का मुतालबा किया वजीन खारजा शाम महमुद कुरेशी ने आलमी बरादरी पर जोर दिया है कि वो मखूसा कश्मीर में इनसानी हुकूक की खिलावर्जियों और इनसानियत के खिलाव जराइम का सलसला बंद कराने के लिए फौरी इक्तामाद करे इनसानी हुकूक के आलमी दिन के मौके पर जमेदारियों को पूरा करे वजीर आजम इमरान खान ने भारती लोकसभा में शेहरियत से मुदालिक कानून साजी की मुदमत की है और इससे इनसानी हुकूक के आलमी गानून की तमाम अगदार और पाकिस्तान के साथ दो तरफा मौहिदों के मनाफी करार दिया है आज एक चूइट में उन्होंने कहा कि ये राश्ट्रिया सेवक संग हिंदू राश्ट्रिया नजरिये के तोसी अजाइम का हिस्सा है जिसकी तरवीच फिस्ताई मोधी हुकूमत कर रही है उधर दफ्तर खाजा के तरजमान डॉक्टर मौहिद फैसल ने एक बियान में मुसल्मानों के सिवा अकलियतों को शेहरियत का हक देने से मुतालिक भारती कानून साजी को मदमूम अजाइम के साथ हमसाय मुलकों में मदाखलत की खुलम-खुला साज़िश करार दिया उन्होंने कहा कि भारती लोकसभा की तरफ से नई कानून साजी की तहद मुसल्मानों के सिवा पाकिस्तान और दो दूसरे जनूब एश्याई मुलकों के शेहरियों को शेहरियत देना इन्सानी हुकुक के आलमी मन्शूर और मखभ या अकीदे की बन्याद पर हर किसम के अम मुझाहरी ने इहतिजाजन शाराहों को बंद कर दिया है आसाम के सूबे दारलहकूमत गुहाटी समेथ सूबे भर में टायर जलाकर और शाराहों पर धरना देकर गाड़ियों की आमदुरफ्त रोग दी गई मुझाहरी मुझाहरों के बाइस दुकाने और कारोबारी मराकिस बंद हैं जबके मतादत गाड़ियों को नुकसान पहुंचा है मुझाहरी ने वजीर आजम नरेंदर मोदी वजीर दाखला आमित शाह और आसाम के वजीर आला समेथ वरामारतिया जनतापार्टी के लीडरों के पुतलों को नजरे आतिश किया ये हरताल भारत के आठ शिमाल मश्रकी सूबों भर से तलबा ग्रूपों की नुमाइंदा तन्जीम नौट इस्ट इस्टूडन्स और्गनाइज़िशन की जानब से की गई ये खबरें आप रेडियो पाकिस्तान से सुन रहे हैं विफाखी काबिना का इजलास वजीर आजम इमरान खान की सदारत में इसलाम अबाद में जारी है इजलास में मुल्की मजमुई सियासी और इक्तिसादी सुरत इहाल पर गोर किया जा रहा है इतलात और नशियात के बारे में मौबने खुसी फिरदास आशिकावान ने कहा है कि हुकूमत मालूमात पर मबनी मैशत के फरोग के लिए तालीमी दारों में मजीद टेक्नोलजी पार्क्स के गयाम के लिए पुरहजम है National University of Science and Technology में Science and Technology पार्क के खियाम के हवाले से आज मतादत ट्वीट्स में उन्होंने कहा कि ये मनसूबा तालीमी एदारों और सनतों के दर्मियान एक पुल का किर्दार अदा करेगा उन्होंने कहा कि ये पार्क तहकीक और डिजिटल मेशिट को फरोग देने में मददगार साबित होगा फिर दौसाचिक आवान ने कहा कि साइंस और टेकनोलोजी पार्क तहकीकारों को मिल बैटने का प्लैटफॉर्म और टेकनोलोजी पर मबनी मेशित की तरकी के लिए अमली इख्दामात करने का मौका फराहम करेगा आजाज जमो किश्मीर के वजीर आजम राजा फारुक खेदर ने आज कराची में सिंद के वजीर आला सेद मुराद अलिशा से मुलाकात की इसकी मज़ीद तफसील एडियो पाकिस्तान के कराची के नुमाइन दे अलताफ पीरजादो की इस रिपोर्ट में पामाली पर इन्सानी हुकूक की तंदी में कश्मीर के मजलूम अवाम की आवाज बने वजीर अला से ने इस मौके पर मीरपुर आजाद कश्मीर में एक स्कूल एड़ाप करने का एलान किया और कहा कि हम आजाद कश्मीर के बच्चों को बहतरीन तालीम देने में अपना कि पाक बहरिया के जिरे इतमाम तीसरी मेरी टाइम वग्चोप के शुरका ने आज कराची और क्रीक के लागों का दोरा किया पाक बहरिया के तरजमान ने कहा कि मेरी टाइम वग्चोप के निकात का मकसद मुल्क में समूंदरी शुबे और बहरी इक्तिसादी इस्तादाद को फरोग देना है। विक्षॉप के शुरुका ने सुजावल, शावंदर और सरक्रीक में पाग बहरिया के अगले मोर्चों का दोरा किया। अन्होंने क्रीकफ के इलाकों में गैर क्रार्णूनी सर्गर्मी有點ों और ख्तराट के रूप थाम में पाग बहरीया के करदार को सराहबाद में बगशाप के शुरका को पाग बहरीया के जंगी जहाजों का मतालिफ्टी दोरा भी किराया गया अक्वाम मुत्तेहत की जनरल असेम्बली ने एक करादाद की मन्जूरी दी है जिसमें रूस पर जोर दिया गया है कि वो क्रीमिया से अपनी फौज बापस बुलाए और जुक्रीन की लाके पर अपना आर्जी तसल्ट खत्म करे 193 रुकनी असेम्बली में 63 मुलकों ने करादाद की हक्वें जबकि 19 ने मुकालफत में वोर्ड दिया 66 रुकन मुलक गयर हासिर रहे जबकि 45 ने राज शमारी में हिस्सा ही नहीं लिया करादाद में रूस की तरफ से काबिस मुलकी हैसियत से क्रीमिया में फौजियों की तैनाती पर गही तश्वीर जाहिए की गई है ब्यानमार की रहनुमा आंक सान सूची हेग में वाके अक्वाम मुत्तहदा की आलमी अदालत इंसाफ में पहुँच गई है जहां वो रहंगिया मसल्मान अकलियत की नस्लकुशी के लजामात पर अपने मुलक का दिफा करेंगी जराए बलाग की रिपोर्टों के मताबिक केमपिया ने नवंबर में बुद्मत मजभ के पैरोकारों के एक्सरियत मुलक के खिलाफ मुकदमा काइम किया था जिसमें उस पर 1948 के नस्लकुशी के कन्वेंशन के तहट जापतों की खिलाफ परसी का इल्जाम आयत किया गया है जमुरिया चेक के शिमाल मश्रकी शहर उस तरावा में आज एक अस्पताल में फारिंग के वाके में छे अफराद हलाग और दो शदीद जखमी हो गए कवी क्रिकेटीम के कपतान अजहर अली ने कहा है कि खिलाडी स्रेलनका के खिलाफ टेस्ट सीरीज से मुतालिख पुर जोश है आज जावल पिंडी में एक न्यूस कॉन्फरेंस से खताब में उन्होंने कहा कि स्रिलंका की टीम आसान हरीफ नहीं उन्होंने कहा वो इंतहाई मुनजम टीम है और ग्रीन शर्ट को ने शिकस्त देने के लिए अपनी वेहतरीन सलाहियतों का मुझाहरा करना होगा पाकिस्तान और स्रिलंका के दर्मियान दो टेस्ट मैचों की सीरीज का पहला क्रिकिट टेस्ट कल से रावल पिंडी में शुरू होगा रेडियो पाकिस्तान सुब साड़े नौ बज़े से मैच परमा तपसरा नश्रू करेगा आहम खबरों का खुलासा एक बार फिर कंट्रोल लाइन के दोनु जाने पर दुनिया भर में मुकीन कश्मीरी आज इन्सानी हुको का आलमी दिन यौमी सियाह के तौर पर मना रहे हैं जिसका मकसद दुनिया की तवज्जो मकबूसा कश्मीर में भारती मजानिम की तरफ मबजूल कराना है वजीर आजम ने भारती शहरियत से मतालिक कानुन साजी को आलमी गावानी के मनाफी करार देते हुए इसकी मजब मत की है वफागी कावीना का इजलास वजीर आजम की सदारत में इसलामबाद में जारी है जिसमें मुल्की मजमुई सियासी और माशी सुरत अहल पर गौर किया जा रहा है खबरें खत्म ही मजीद खबरों और तद्जियों के लिए मारी वेब साइट है radio.gov.pk और आप फेस्बुक के लिंक Radio Pakistan News Official पर बराहे रास्त वीडियो स्ट्रिमिंग भी मुलाहसा कर सकते हैं